नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए sudha murthy जी का लघु उपन्यास द्वंद्व। आमतौर पर फरवरी के अंत या मार्च की शुरुआत तक कड़ाके की सर्दी खत्म हो जाती है और हिमपात भी थम जाता है। अतः इस समय तक स्केटिंग का मौसम भी खत्म हो जाता है, लेकिन इस साल ऐसा नहीं था। आधा मार्च बीत गया, फिर भी स्केटिंग थी कि चल ही रही थी। मुकेश आसमान को देखकर मुस्कुरा रहा था। आसमान का नीला रंग उसे बेहद पसंद है, इसलिए वह सोनिया के लिए प्राय नीले ही कपड़े लाता है। कई बार सोनिया चिढ़कर बोलती है, क्या मैं आपको स्कूल में पढ़ने वाली बच्ची दिखती हूँ? अक्सर ही नीला कपड़ा उठा लाते हैं। देखिए तो कितने नीले ड्रेस है मेरे पास। मुकेश ने विदेश में ही अपनी महाविद्यालय की पढ़ाई पूरी की। इंग्लैंड या स्विट्जरलैंड उसके लिए कोई अपरिचित जगह नहीं। वह कई बार वहां भी जा चुका है। पिछले चार वर्षों से कह रहा है, पर अभी तक स्केटिंग नहीं सीखी और सच पूछो तो कोशिश भी नहीं की। उसे इस खेल में खास दिलचस्पी नहीं है। उसके पिताजी रामचरण त्रिवेदी आम लोगों के बीच त्रिवेदी जी के नाम से जाने जाते थे। उसे वे अपना दोस्त समझते थे, उस पर कभी हुक्म नहीं चलाया। लेकिन सोनिया के घर का माहौल ऐसा नहीं था। कानपुर में पलकर बड़ी हुई। शादी के बाद पहली बार कानपुर से बाहर आई। उसके परिवार का परिवेश धार्मिक था। उसके यहाँ पूजा पाठ, भजन कीर्तन प्रायः चलता ही रहता। वह कूपमंडूक की तरह संकीर्ण वातावरण में बड़ी हुई। पहली बार इंग्लैंड को देखकर वह दंग रह गई। साथ ही नई स्वतंत्रता पाकर वह हर क्षण आनंद महसूस कर रही थी। जैसे बच्चा नए खिलौने को घूर घूर कर देखता है, उसी तरह सोनिया भी बिना पलक झपकाए हर चीज को देख रही थी। स्केटिंग के लिए स्विट्जरलैंड प्रख्यात है। स्केटिंग मैदान के सामने बेंच लगे हुए हैं। जिन लोगों को खेलने में रुचि नहीं होती वे ही अक्सर यहाँ आकर बैठते हैं। इसी झुंड में मुकेश भी बैठा था। चारों ओर हिम की गोलाबारी हो रही थी। बच्चे रंग बिरंगी टोपियां, जैकेट पहने स्नोमैन बना रहे थे। बर्फ की गेंद बनाकर एक दूसरे पर उछाल रहे थे। उनकी किलकारियां दूर तक सुनाई पड़ रही थी। पहाड़ियों पर गिरे हिम को देखकर लग रहा था जैसे चांदी की परत बिछी हो। सूरज की किरणों से आंखें चुंधिया रही थी। दूर एक चित जैसी दिखाई देने वाली वस्तु ने पास आने पर सोनिया का रूप ले लिया। काला स्वेटर, टोपी, जीन्स पहने सोनिया तेजी से नीचे उतर रही थी। मुकेश उसे गर्व से देख रहा था। कितना अच्छा खेल लेती है। मुकेश के दिमाग में पिछली बातें याद आई। शादी के पहले कैसी थी, अब कैसी हो गई।
जमीन आसमान का फर्क है। सोनिया को देखने के लिए मुकेश अपने घर वालों के साथ लखनऊ गया था। सभी लोग बड़े हॉल में बैठे थे। थोड़ी ही देर बाद सोनिया मेहमानों के लिए चाय लेकर नपे तुले पैर रखती हुई आई। नाक की तरह उसकी चोटी घुटनों के नीचे तक लटक रही थी। चोटी में जामुनी रंग का परांदा पहना है, जामुनी रंग की ही सिल्क की साड़ी और ब्लाउज, उसी की मैचिंग की कान की बालियां। वह किसी फिल्म अभिनेत्री से कम नहीं लग रही थी। त्रिवेदी जी, उनकी धर्मपत्नी सुमन और बेटी नीलम सभी मंत्र मुग्ध होकर सोनिया को देखने लगे। एक ही नजर में सबको भा गई। लड़की देखने के उस कार्यक्रम का अंदरूनी संबंध एक पिछली घटना से था। एक बार मुकेश किसी चित्रकला प्रतियोगिता का निर्णायक बनकर लखनऊ गया था। वहां सोनिया से उसकी भेंट हुई। पहली नजर में ही मुकेश अपना दिल दे बैठा। सोनिया एक अच्छी कलाकार थी, उसके जैसे चित्र और कोई नहीं बना पाया। अपने कॉलेज में वही दक्ष थी। चित्र प्रतियोगिता के दिन उसने पुरस्कार तो जीता ही और साथ ही साथ मुकेश का दिल भी। प्रतियोगिता खत्म होने के पहले ही मुकेश ने सोनिया के बारे में पूरी जानकारी हासिल कर ली थी। इतनी जानकारी कि जिस पर एक किताब भी लिखी जा सकती थी। वह बमन गली में रहती है। उसके पिता पुरोहित का काम करते हैं। उनका नाम विद्याचरण शर्मा है। उनकी चार बेटियां हैं, यही सबसे छोटी हैं। अभी शादी नहीं हुई है। बीए पास है, खाना अच्छा बना लेती है, साथ में संगीत का भी ज्ञान है, कत्थक भी जानती है। इतने गुण क्या काफी नहीं? कानपुर लौटने पर मुकेश ने सबसे पहले अपनी बहन नीलम को बताया, एक लड़की उसे बेहद पसंद है। त्रिवेदी जी तक बात पहुंची तो उन्होंने कहा, मेरा बेटा राजी हो गया तो बस हमें और कुछ नहीं चाहिए। इस तरह वधु परीक्षा खत्म हुई। पंडित जी ने जब जन्म पत्री के बारे में पूछा तो त्रिवेदी जी ने कहा, पंडित जी मुझे जन्म पत्री वगैरह में तो विश्वास नहीं। मैंने किसी की भी जन्म पत्री नहीं मिलवाई। अपनी बेटी की शादी भी मैंने जन्म पत्री नहीं देखी। यदि आपको मेरा बेटा योग्य लगे तो अपनी बेटी दीजिए और यदि आपको कोई शंका हो तो हरगिज मत दीजिए। किसी भी कोण से देखने पर मुकेश सुयोग्य ही लग रहा था। लंदन में बीबीसी के में काम करता है। त्रिवेदी जी कानपुर के जाने माने उद्योगपति हैं। मुकेश गारमेंट्स का व्यापार विदेश तक फैला हुआ है। इकलौता बेटा, इकलौती बेटी नीलम की शादी हो चुकी है। सब कुछ तय होने के बाद लखनऊ में बड़े धूमधाम से शादी हुई। तीन दिनों तक समारोह होते रहे। मुकेश की मां सुमन को तो जवानी से जोश चढ़ गया था, इतना उत्साह कि देखने वाले देखते ही रह गए। वही सोनिया अब कितनी बदल गई, दिल से नहीं केवल वेशभूषा से। उसकी लंबी नागवेणी कटकर अब बॉब का रूप ले चुकी है। छह गज की साड़ियां छोड़कर अब वह जीन्स पहनती है। शुरू शुरू में थोड़ा संकोच करती थी, पर मुकेश के निरंतर प्रोत्साहन से वह स्केटिंग, ड्राइविंग, स्विमिंग सब सीख गई।
वह कुशाग्र बुद्धि वाली है, यह उसका केवल तीसरा स्केटिंग सीजन है। बड़ी निपुणता से स्केट कर रही है। मॉडर्न बन जाने के बाद भी उसने कुछ पुरानी परंपराओं को छोड़ा नहीं। हर मंगलवार और शुक्रवार को वहां मिलने वाले लिली के फूलों से ही वह देवी की पूजा करती है। घर में भगवान का अलग कक्ष भी बनाया है। क्यों जी, किस मोहिनी के सपने देख रहे हैं? सोनिया की आवाज़ सुनकर मुकेश बर्फ की दुनिया में लौट आया। तुम्हारे ही बारे में सोच रहा था। स्केटिंग का समय खत्म हो रहा था, लोग नीचे आ रहे थे। मैं कैसे जानूं कि आप सच बोल रहे हैं? जरा दिल के अंदर झांक कर देखो। ख्वाबों की दुनिया से निकलकर जरा बाहर की दुनिया तो देखिए कितनी सुंदर है। स्केटिंग रिंग के पास लोग जमा हो रहे थे। चलो होटल जाकर सामान बांध लें, लंदन में तुम्हारे छोटे से अपार्टमेंट तक पहुंचने में आधा दिन तो लग ही जाएगा, कहते हुए मुकेश उठ खड़ा हुआ। प्लीज एक बार और स्केट कर लूं, अभी नहीं कर पाई तो इस एक साल तक नहीं कर पाऊंगी, सोनिया ने अनुनय भरे स्वर में कहा। मुकेश अन्य मर्दों जैसा नहीं था, वह खुले दिमाग वाला और दिलदार आदमी था। उसे खुश देखकर वह भी खुश होता। उसे खुद तो स्केटिंग में रुचि नहीं थी, पर पत्नी को उसने हाँ कह दिया। सोनिया हवा के झोंके से निकल गई। इस बार लंबा वीकेंड मिला है, अर्थात तीन दिनों की छुट्टियां। क्रीड़ा प्रेमी दूर दूर से यहाँ आते हैं, उसी तरह मुकेश और सोनिया भी आए। जब सोनिया स्केट कर रही होती है तो मुकेश नीले आसमान को, घरों की लाल छतों को, सफ़ेद पहाड़ियों को देखता रहता, प्रकृति के सौंदर्य रस का आस्वादन करता रहता। कभी कभी चित्र बनाता या कुछ लिखता रहता। बोर होने पर यहाँ वहाँ घूमने निकल जाता। मुकेश बीबीसी में भारतीय संस्कृति और कला विभाग का प्रधान है। यह कोई बड़ा ओहदा तो नहीं और ना ही इस काम में मोटा वेतन मिलता है, पर यह काम मुकेश को बहुत पसंद है। और सच तो यह है कि उसे काम करने की जरूरत भी नहीं, उसके पिताजी ने काफ़ी कमा रखा है। फिर भी इस क्षेत्र में उसकी रुचि है और उसे संतोष मिलता है। त्रिवेदी जी के कारोबार में मुकेश की कोई दिलचस्पी नहीं। इसके विपरीत उसके बहनोई सतीश को इस कारोबार से बेहद लगाव है। मुकेश की तरह वह विदेश में नहीं बसा, भारत में ही रहकर अपनी वकालत की प्रैक्टिस करता है और त्रिवेदी जी का हाथ भी बटाता है। स्कूली पढ़ाई खत्म होने के बाद मुकेश ने कहा, पिताजी मैं मुंबई के जेजे कॉलेज में पढ़ना चाहता हूँ। दीजी तुरंत ही बोले, बेटे तुम जितना चाहो जहाँ चाहो पढ़ो। सुमन बीच में बोली, मुन्ना तुम जितनी दूर मुंबई में मुंबई में ही क्यों पढ़ना चाहते हो? यहाँ आसपास भी तो कोई अच्छा कॉलेज नहीं है क्या? यहीं पढ़ाई करोगे तो पिताजी का हाथ भी बटा सकोगे। त्रिवेदी जी बोले, रहने भी दो सुमन, उसे मत मत रोको, स्वच्छंद पंछी की तरह उड़ने दो, कूपमंडूक बने रहना अच्छा नहीं होता, बाहर की दुनिया देखना भी जरूरी है। इसके आगे सुमन कुछ नहीं बोली। मुकेश ने सोचा, लाखों करोड़ों में भी मेरे पिताजी जैसा इंसान नहीं मिल सकता, इतने समझदार और व्यवहारिक हैं।
मुंबई में सुमन ने मुकेश के लिए एक अपार्टमेंट, एक रसोईया, एक कार और एक ड्राइवर का भी इंतजाम करवा दिया। यह सब देखकर मुकेश बोला, माँ मैं कोई लड़की नहीं हूँ जो कि ना ही ससुराल जा रहा हूँ। सुमन मुस्कुरा कर रह गई। उसका प्रेम ही वैसा था, निश्चल और निस्वार्थ। त्रिवेदी जी तो प्राय मजाक में कहते रहते कि सुमन की जान तो मुकेश में ही बसी हुई है। पुरानी यादों को समेटते हुए मुकेश उठ खड़ा हुआ। सोचने लगा, जल्दी घर पहुंचकर पिताजी को फोन करना है। उनसे बातें किए चार पांच दिन बीत गए। सोनिया कभी कभी खिंचाई करती हुई पूछती, माँ पिताजी से रोज बातें करना जरूरी है क्या? तभी सोनिया ढलान से नीचे उतरती दिखाई दी। मुकेश ने गौर किया कि सोनिया ने अपना संतुलन खो दिया है। उसकी रफ्तार तेज थी। उसे लगा कि सोनिया गिरेगी। अगल बगल का ख्याल किए बिना वह जोर से चिल्लाया, सोनिया सोनिया केयरफुल, गिर जाओगी। नरम और धीमी आवाज में बोलने वाले गोरे लोग उसकी तरफ देखकर तिरस्कार भरी मुस्कुराहट से बिखेरने लगे। किंतु मुकेश ने उस ओर ध्यान नहीं दिया और मुकेश ने जैसा अनुमान लगाया था वैसा ही हुआ। सोनिया सीधे पाइक पेड़ से जा टकराई और धड़ाम से गिर गई। दर्द के मारे वह चीखने लगी। लाठियों की मदद से उसे नीचे लाया गया। दर्द के मारे उसका बुरा हाल हो रहा था। आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। फिलहाल तो हमने प्रथम चिकित्सा कर दी है, आप तुरंत इसे अस्पताल ले जाइए, वहां के मैनेजर ने मुकेश से कहा। मुकेश ने कार का दरवाजा खोला और सोनिया को अंदर बिठाया। कार चलाते हुए मुकेश सोच रहा था, हो सकता है कि पेशियां खिंच गई हो या पैर में मोच आ गई हो। कार धीमी चलाने पर भी सोनिया कर रहा रही थी। कुछ बातचीत करने से दर्द कम हो जाएगा, यह सोचकर मुकेश ने कहा, अब एक हफ्ते तक तुम्हारी क्लास की छुट्टी। सोनिया भारतीय कम्युनिटी हॉल में बच्चों को संगीत, खासकर कथक सिखाती थी। हाँ, मेरी इस हालत के बारे में कानपुर अपनी माँ जी को मत फोन कर देना, नहीं तो यह कहकर कि मेरे बेटे को खाने की तकलीफ होगी, वो यहीं चली आएंगी। सुमन का स्वभाव वह अच्छी तरह जानती थी। सोनिया शादी करके जब पहली बार आई थी तो अपने पति को मुन्ना नाम से बुलाया जाना उसे बड़ा अटपटा लगता। पूछने पर ससुर जी ने बताया, बच्चे जब छोटे थे तब हम दिल्ली में रहते थे, वहाँ सभी से मुन्ना बोलते थे और वही आदत पड़ गई। सोनिया इस जवाब से संतुष्ट नहीं थी। उसका प्रश्न था, मुकेश तो अब मुन्ना बना पर नीलम नीलू बनी, मुन्नी नहीं, ऐसा क्यों? सोनिया को अपने ससुर जी की याद आई। वे बहुत कम बोलते हैं, किसी बात से घबराते नहीं, बहुत शांत स्वभाव के हैं। अस्पताल में बताया है कि पेशेंट को पैर में चोट आई है, कम से कम एक हफ्ते तक यहीं रहना पड़ेगा। पेशेंट बाहर कहीं नहीं जा सकता। मुकेश ने कहा, सोनिया तुम्हें आराम की सख्त जरूरत है, पूरी तरह ठीक होने तक यहीं रहो, मैं तुम्हारी क्लास वालों को बता दूंगा। मुकेश जब घर पहुंचा तो रात हो गई। वह थककर चूर हो गया था। एक हफ्ता घर में अकेले रहना उसको भारी लग रहा था। इस विदेशी दुनिया में यह अकेलापन और भी खलता है। टेबल पर रखी आंसरिंग मशीन बीप दिखा रही थी। रोज की तरह बीप बंद करके और आंसरिंग मशीन ऑन करके वह कपड़े बदलने लगा। यह उसका रोज का कार्यक्रम है।
पहला संदेश उसके बॉस डेविड का था। वह बोल रहे थे, म्याक तुम्हारे लिए दो असाइनमेंट है, उनके बारे में बात करनी है, दो दिनों के बाद फाइनल होगा। ऑफिस में मुकेश को म्याक नाम से ही बुलाते हैं। फिलहाल तो अच्छा ही हुआ, मुकेश ने सोचा। दूसरा संदेश उसकी दीदी का था। रोते हुए उसने कहा, मुन्ना पिताजी को हार्ट अटैक आया, जल्दी चले आओ। नीलू की आवाज वह पहचान गया। मुकेश के दिल की धड़कन एक क्षण मानो रुक गई। तीसरा संदेश, मुन्ना तुम कहाँ चले गए, जल्दी आओ, पिताजी की तबीयत ठीक नहीं है। मुकेश ने अपनी घड़ी देखी, रात के आठ बजे हैं, आज रविवार है। इसका मतलब यह है कि ये संदेश शनिवार को ही आए, पता नहीं पिताजी कैसे होंगे। उसने तुरंत ट्रैवल एजेंट को फोन किया, भारत के लिए एक फर्स्ट क्लास टिकट और आगे के लिए कानपुर तक। मानसिक थकान से मुकेश टूट चुका था। सोनिया अस्पताल में है, बॉस चाहता है कि एक महीने के अंदर अंदर काम शुरू हो जाना चाहिए और उधर पिताजी की तबीयत सीरियस है। उसी वक्त उतारे कपड़ों को ही फिर पहनकर मुकेश अस्पताल गया। मुकेश के पीले चेहरे को देखकर सोनिया घबरा गई। सोनिया, मुझे तुरंत कानपुर जाना होगा, पिताजी की तबीयत सीरियस है। सोनिया की भी जाने की इच्छा हुई, लेकिन संभव नहीं था। उसके पैर तो लट्ठे जैसे हो चुके थे। मुकेश ने चिंता व्यक्त की, तुम्हारा क्या होगा, घर आने में अभी समय लगेगा, अकेली पड़ जाओगी। आप मेरी छोड़िए, मेरी बहुत सारी सहेलियां हैं, जो भी चाहिए उनसे मंगा लूंगी। पहुंचते ही वहां के हालचाल के बारे में फ़ोन कीजिएगा। अब आप जल्दी चले जाइए। सोनिया स्वभाव से ही नरम थी, दूसरों का दुख तुरंत पहचान लेती और जितना बन पड़े उतनी मदद करती। शर्मीले और एकांत प्रिय मुकेश के गिने चुने मित्र थे, लेकिन बातूनी सहजता से मिल जाने वाली सोनिया की अनेक सहेलियां थीं। कोई ना मिलने पर वह पेड़ पौधों से ही बात करके आती, पर अकेली चुप नहीं बैठ सकती थी। हवाई जहाज के फर्स्ट क्लास में काफी जगह खाली थी। मुकेश सोचने लगा, तिगुना चार्ज देकर कौन जाएगा इसमें। माना कि कुछ अतिरिक्त सुविधाएं होती हैं, पर महंगा है, आम आदमी को भारी ही पड़ता है। मुकेश को देखते ही एक सुंदर परिचारिका आई और उसका कोट ले गई। फिर पूछा, सर आपके लिए क्या लाऊं? सिर्फ जूस। इतने बड़े उद्योगपति होते हुए भी त्रिवेदी जी ने कभी ड्रिंक्स को हाथ नहीं लगाया, मांस मछली को नहीं छूते थे। कितनी भी बड़ी पार्टी क्यों ना हो, घर आकर ही खाना खाते थे। घर में नौकर चाकर होते हुए भी त्रिवेदी जी के लिए सुमन ही अपने हाथों से गरम गरम पराठे बनाती और परोसती थी। कभी उसने दूसरों का बनाया खाना उन्हें नहीं परोसा। और मुकेश अपने पिताजी जैसा ही था। इतने वर्षों से लंदन में रहते हुए भी ड्रिंक्स या मांसाहार को हाथ तक नहीं लगाया। मुकेश सोनिया को बताता है, माँ द्वारा बनाए पराठों का स्वाद किसी फाइव स्टार होटल में मिलेगा क्या? सोनिया आध्यात्म को समझते हुए बोलती, आपको अपनी माँ प्राणों से भी अधिक प्रिय है, इसलिए उनकी बनाई हर चीज अमृत समान है। प्रेम की गहराई को तो कोई माप नहीं सकता।
मुकेश को अपने कानपुर वाले मकान की याद आई। इंदिरा नगर में बड़ा बंगला है, सामने बड़ा सा बागीचा, गैराज भी बड़ा सा, उसमें चार चार गाड़ियां और नौकर चाकर, रईसों जैसी शांति। बंगले की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें माँ और पिताजी रहते हैं। उनके रहने से घर की शोभा ही अलग है। जूस पीता हुआ मुकेश त्रिवेदी जी के बारे में सोचने लगा। पिछले महीने ही तो पिताजी अपने किसी काम से लंदन आए थे, बिल्कुल स्वस्थ दिख रहे थे। जाते समय हवाई अड्डे पर मुकेश के हाथ में 2000 पाउंड का चेक भी थमाया। यह किसके लिए पिताजी? तुम्हारे जन्मदिन के लिए। मेरा जन्मदिन तो पहली जनवरी को ही था और आपने उस समय मेरे पास 2000 पाउंड भेजे थे। मुझे अपने जन्मदिन का कोटा तो मिल चुका। मुन्ना, ये मेरी ओर से है, तुम्हारे उस जन्मदिन का एडवांस जो तुम्हारी माँ बुद्ध पूर्णिमा के दिन मनाती है। ओह thanks. सभी का एक जन्मदिन होता है पर मेरे दो दो, चलिए फ़ायदा ही फ़ायदा। मुकेश का असली जन्मदिन नए साल का पहला दिन यानी पहली जनवरी को है, लेकिन उसकी माँ बुद्ध पूर्णिमा के दिन भी उसका जन्मदिन मनाती है, क्योंकि उस दिन मुकेश एक भयंकर दुर्घटना से बाल बाल बचा था। सुमन के लिए वह मुकेश का पुनर्जन्म था, इसलिए वह उस दिन भी उसका जन्मदिन मनाती थी। मुकेश भी खुश, उसे दो बार जो तोहफा मिलता था।